जी नमस्कार देवी और सज्जनों। लास्ट क्लास में मैंने आपको कुछ एक्सरेज के बारे में बताया, उसको थोड़ा सा रिपीट करता हूं। मैंने बोला दो तरह के एक्सरेज होते हैं। एक एक्सरेज वो देखो कॉन्टिन्यूअस एक्सरेज, तो दो तरह का है। जाने वाले इलेक्ट्रॉन टकराने के पहले ये टारगेट मेटल है, टारगेट, इसमें भी तमाम एटम्स होंगे, इन तमाम एटम्स के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन क्लाउड होगा। तो जाने वाले इलेक्ट्रॉन इन इलेक्ट्रॉन क्लाउड के जैसे नजदीक पहुंचते हैं तो रिटार्डेशन होता है। दोनों इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन क्लाउड सामने है और यहां से इलेक्ट्रॉन जा रहा है, एटम ऐसे है, उसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन क्लाउड ऐसे फैला हुआ है, चारों तरफ स्फीयर बना हुआ है। ये इलेक्ट्रॉन गया तो यहाँ पे जो ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन्स हैं ये जैसे जैसे उनके नजदीक पहुंचेगा ये इसको रिटार्ड करेंगे, रिटार्ड करके ऐसे मोड़ देंगे। तो कुछ इलेक्ट्रॉन अपनी एनर्जी लूज करते हुए, आपको पता है चार्ज पार्टिकल अगर डिसेलरेट होता है या एक्सेलरेट होता है तो रेडिएशन फेंकने लगता है। तो ये चार्ज पार्टिकल यहां से टकरा के ऐसे गया, दूसरा चार्ज पार्टिकल यहां से टकरा के ऐसे गया, तीसरा चार्ज पार्टिकल यहां से टकरा के ऐसे गया, सब अलग अलग वेलोसिटी से we one से आ रहे थे, we to से गए, we three से गए, तो सब अपनी अपनी एनर्जी का कुछ पार्ट लूज कर देंगे, उनका रेडिएशन बन जाएगा। इसी रेडिएशन को हम एक्सरेज बोल रहे हैं। लेकिन अगर कोई भी इलेक्ट्रॉन जो आ रहा था वो एक्सेलरेटिंग वोल्टेज we not से एक्सेलरेट हुआ तो इलेक्ट्रॉन की maximum kinetic energy E V naught है। अगर ये सारी लूज हो जाए तो जो फोटॉन बनेगा वो फोटॉन का वेवलेंथ मिनिमम हो जाएगा। इसी मिनिमम वेवलेंथ को हम कट ऑफ वेवलेंथ भी कहते हैं, कट ऑफ। और इस कट ऑफ वेवलेंथ का formula H C upon E है। ये, ये voltage accelerating voltage V naught है, जिससे हमने कैथोड एनोड के बीच में लगा के इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट किया। तो ये एक्सेलरेटिंग वोल्टेज के रिस्पेक्ट में ये हमारा फोटॉन का एक मिनिमम एनर्जी आ गई। लेकिन मैंने इसमें बोला कॉन्टिन्यूअस एक्सरेज क्यों बोलते हैं इसको, क्योंकि all photons are possible, all photons of lambda greater than lambda minimum are emitted. तो आपको कोई ऐसा नहीं मिलेगा कि सर ये वाला फोटॉन ज्यादा निकल रहा है, ये वाला फोटॉन कम निकल रहा है। कल हमने ये, ये हमने कल कर लिया था। हाँ, अब लास्ट क्लास में मैंने दूसरे तरह का एक्सरे बताया, वो है कैरेक्टरिस्टिक एक्सरे। कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज का मतलब है ऐसा एक्सरेज जिसमें इलेक्ट्रॉन आया और ऑर्बिट में बैठे किसी इलेक्ट्रॉन को उसने उड़ा दिया। मान लो ये न्यूक्लियस है और इसके बाहर में दो तीन ऑर्बिट हैं जिसमें इलेक्ट्रॉन्स बैठे। ये इलेक्ट्रॉन गया और सबसे अंदर वाले यानी के शेल वाले इलेक्ट्रॉन को इसने हटा दिया। तो यहां के शेल में एक वैकेंसी क्रिएट हो गई, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन था वो तो हट गया।
अब ये वैकेंसी क्रिएट हो गई तो n is equal to two या n is equal to three वाला कोई इलेक्ट्रॉन अंदर वाले इलेक्ट्रॉन को की जगह को कवर करने के लिए यानी वैकेंसी को फिल करने के लिए कूद जाएगा। अब जब ये वाला इलेक्ट्रॉन कूदेगा तो दो ऑर्बिट के बीच का जो एनर्जी डिफरेंस है उसका फोटॉन बाहर निकल आएगा। ये फोटॉन क्योंकि स्पेसिफिक एनर्जी डिफरेंस का ही है, इसीलिए इस फोटॉन की एनर्जी बिल्कुल स्पेसिफिक होगी। अब आप इसका मीनिंग समझना, मान लीजिए ये दोनों ऑर्बिट के बीच का एनर्जी डिफरेंस 80 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, इन दोनों ऑर्बिट का एनर्जी डिफरेंस 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, मान लो है। तो जब भी के शेल का इलेक्ट्रॉन हम हटाएंगे और ऊपर से 2 से 1 में कूदा कोई, तो 80 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का फोटॉन निकलेगा। अब मान लो कि एक्सेलरेटिंग वोल्टेज 200 वोल्ट था, यानी यहां से टकराने वाला जो इलेक्ट्रॉन पहुंचता था वो 200 इलेक्ट्रॉन वोल्ट वाला पहुंचता था। तो यहां से जो भी एक्सरेज के कॉन्टिन्यूअस एक्सरेज के फोटॉन निकलेंगे उनकी एनर्जी 0 से 200 के बीच में होगी। तो 0 वाले भी कुछ होंगे, 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के भी होंगे, 2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के भी होंगे, 3 के, 4 के, 5 के, 6 के, 7 के, 8 के, 9 के, अप टू 200 सारे होंगे। सबकी इंटेंसिटी बराबर नहीं होती। अगर मैं नंबर ऑफ फोटॉन्स या intensity of photon versus wavelength का ग्राफ बनाऊं और ये चेक करूं कि किसके कितने फोटॉन है, तो ऐसा ग्राफ बनता है। मतलब किसी फोटॉन का नंबर थोड़ा कम होगा, ग्रेजुअली नंबर बढ़ेगा, कभी ना कभी मैक्सिमम होगा, फिर ग्रेजुअली नंबर घटता जाएगा। सबके अलग अलग है, लेकिन मैक्सिमल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व की तरह है कि सबसे ज्यादा एनर्जी वालों का नंबर भी बहुत कम होगा और सबसे कम एनर्जी वालों का नंबर भी कम होगा, क्योंकि मोस्ट ऑफ द इलेक्ट्रॉन अपनी एनर्जी का पार्शियल एनर्जी का फोटॉन ही बना बना के अपना लॉस कर रहे होंगे। फिर से सुनो, अगर एक इलेक्ट्रॉन 200 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का आके टकराया तो वो 200 का 200 लॉस कर जाए, इसके चांस बहुत कम है। पॉसिबल है लेकिन चांस बहुत कम है। इसलिए 200 जो लॉस करता उसकी इंटेंसिटी बहुत कम होगी, 199 जो लॉस करता उसकी इंटेंसिटी थोड़ी ज्यादा होगी, 198 वाले की उससे ज्यादा होगी, 197, ऐसे करके सबकी एनर्जी इंटेंसिटी अलग होगी। लेकिन 50, 60, 100 ऐसे बहुत सारे इलेक्ट्रॉन होंगे जो अपना पार्शियल एनर्जी लूज कर रहे होंगे, उनकी इंटेंसिटी ज्यादा होगी, और फिर बहुत कम एनर्जी लूज करने वालों की एनर्जी भी बहुत, नंबर ऑफ फोटॉन बहुत कम होंगे। तो कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज और कॉन्टिन्यूअस एक्सरेज में क्या खास बात है? कॉन्टिन्यूअस में सबकी इंटेंसिटी ग्रेजुअली चेंज करती है और अगल बगल वालों की इंटेंसिटी ऑलमोस्ट सेम होती है। अगर मैंने बोला कि 50 इलेक्ट्रॉन वोल्ट निकालने वाले फोटॉन का नंबर n है, तो 51 इलेक्ट्रॉन वोल्ट वाले और 49 इलेक्ट्रॉन वोल्ट वाले का नंबर क्या होगा? तो आप बोलेंगे ये ग्राफ हमेशा कॉन्टिन्यूअस है, यानी अगल बगल वाले फोटॉन के नंबर में कोई ड्रास्टिक डिफरेंस नहीं आएगा।
ड्रास्टिक डिफरेंस नहीं आएगा। तो फिर क्या फर्क पड़ेगा? तो फर्क ये पड़ेगा कि अगर हम जब कैरेक्टरिस्टिक वाले एक्सरेज मिलाएंगे, तो मैंने अभी आपको बोला कॉन्टिन्यूअस में एनर्जी निकलनी है जीरो से दो सौ की, जीरो से दो सौ की, यानी यहां पे 200, 199, 198 ये सब टक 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 है, यहां 100 है, यहां बीच में कोई नंबर है जो 80 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का है, और उसके पहले कोई नंबर था वो 81 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का, उसके बाद में कोई नंबर है वो 79 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का है। तो आप बोलेंगे कॉन्टिन्यूअस वाले ग्राफ में 80, 79 और 81 के बीच में कोई खास डिफरेंस नहीं है। लेकिन जब कैरेक्टरिस्टिक वाले निकलेंगे फोटॉन और जितने भी इलेक्ट्रॉन कैरेक्टरिस्टिक वाले ट्रांजिशन से निकलेंगे वो सब मान लो 80 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का ही कर रहे हैं, ये 79 नहीं कर सकता, ये 81 नहीं कर सकता, ये 80 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ही फेंक रहा है बाहर। तो जब कैरेक्टरिस्टिक मिला के तुम ग्राफ बनाओगे इंटेंसिटी वर्सेस लैम्डा का, तो ग्राफ आपको ऐसे दिखेगा, यहां तक चला और ऐसे एक पीक मार के फिर ये ग्राफ आ गया। ये पीक क्यों आ गया? क्योंकि ये नॉर्मली 80 इलेक्ट्रॉन वोल्ट वाला जो फोटोन था वो कॉन्टिन्यूअस ग्राफ के हिसाब से तो बन रहा था, लेकिन कैरेक्टरिस्टिक में जितने भी फोटोन 80 वाले बन रहे हैं ना तो वो 81 बन रहे हैं ना 79, तो ये ग्राफ अचानक ब्रेक हो जाएगा, 81, 80 पे ये हाइट ज्यादा पकड़ लेगा और 79 पे ये फिर वापस आ जाएगा। आपको मैं जो समझा रहा हूं उसका थोड़ा सेंस बन के आ रहा है कि ये ग्राफ बीच में या तो ब्रेक हो जाएगा, ऐसे पीक पकड़ में आएगा। पीक पीक क्यों आएगा? क्योंकि कॉन्टिन्यूअस में भी वो वाले फोटॉन आ रहे थे, लेकिन कैरेक्टरिस्टिक में स्पेसिफिकली वही वाले केवल आ रहे। तो अगर इस फोटॉन की एनर्जी 80 है तो कॉन्टिन्यूअस में भी 80 वाले निकल रहे थे और कैरेक्टरिस्टिक में केवल 80 वाले निकल रहे, तो 80 का नंबर 79 और 81 और 82 और 83 और 78 और 76 सबसे ज्यादा होगा। तो ग्राफ अचानक ऐसे पीक पकड़ेगा, आप कहेंगे अरे यार ये तो अचानक नंबर बहुत ज्यादा हो गया। तो ऐसे ग्राफ में जो पीक एक्स्ट्राऑर्डिनरी आता है उसी पीक को हम कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज कहते हैं। तो हमको कैसे पता चलेगा कि कौन सा कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज वाला है? अगर आप किसी भी इंटेंसिटी वर्सेस लैम्डा का ग्राफ देखेंगे तो जो जो पीक है वो कैरेक्टरिस्टिक है और जो स्मूथ वाला कर्व है वो कॉन्टिन्यूअस वेवलेंथ है। दूसरा, जब आप एक्सपेरिमेंट करेंगे तो एक पर्टिकुलर कलर की लाइट इंटेंसिटी सबसे ज्यादा होगी। भाई बहुत सारी एक्सरेज निकल रही, बहुत सारी एक्सरेज निकल रही, हमें कोई दिखाई नहीं देती, लेकिन फोटोग्राफिक प्लेट पे जब सबको फॉल कराते हैं तो सब चमकती है। फोटोग्राफिक प्लेट पे जब फॉल कराते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को तो सारी की सारी लाइट रे चमकती है, मतलब सारा एक्सरेज चमकेगा, लेकिन कोई एक लाइट ऐसा होगा या दो ऐसा होगा जो सबसे ज्यादा चमकेगा। मतलब फोटोग्राफिक प्लेट में हमने ऐसे देखा तो एक पर्टिकुलर लाइन सबसे ज्यादा चमक रही है, बाकी सब भी थोड़ा थोड़ा चमक रहे हैं, लेकिन ये लाइन सबसे ज्यादा इंटेंस है, तो हम कहेंगे इसके फोटोन सबसे ज्यादा, और जिसके फोटोन सबसे ज्यादा है वो कैरेक्टरिस्टिक वाला हुआ, बाकी सब कॉन्टिन्यूअस वाले हुए।
कल्पना श्री, ये सब सवाल मुझसे नहीं पूछो भाई, आपकी जो मर्जी है आप करो। आपकी मर्जी डांस करने की है आप डांस कीजिए, आपकी मर्जी नहाने की है आप नहा लीजिए, आपकी मर्जी खाना खाने की है तो आप खाना खा लीजिए, मुझसे थोड़ी ना पूछेंगे। सर अब मैं सांस ले लूं, मुझसे पूछेंगे तो मैं क्या कहूंगा, सांस हमेशा लो भाई। सर अब मैं नाक पोंछ लूं, हाँ हाँ नाक पोंछो, हमेशा पोंछो सर, ऐसे। तो हमने ये थोड़ा रिवीजन कर दिया। रिवीजन क्या होता है? कल्पना श्री का सवाल अगर अब मैं आपको बता दूं तो आपको एक गाना याद आ जाएगा, मुझे भी अचानक याद आ गया। कल्पना श्री ने एक सवाल पूछा, बहुत ही बेसिक सवाल था, उसका जवाब हमेशा नहीं है, लेकिन अगर वो सवाल बताएंगे तो आप भी, आपको भी एक गाना याद आ जाएगा। वो अभी सुनाऊंगा मैं, बहुत ही अच्छा गाना है, किसी ने किसी क्लास के लिए लिखा है, आप ही स्टूडेंट्स के लिए लिखा है, किसी बहुत बड़े शायर ने। कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज, कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज यानी कि X-rays emitted when electrons make transition between orbits of target atom. अब आप बताओ, थोड़ा ध्यान से देख के बोलना, क्या ये कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज का एनर्जी, कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज का एनर्जी, <laughs> कल्पना श्री नाराज होगी, कह रहे हैं कि सर गाइड भी तो आप ही करोगे, अब आपसे सवाल पूछ लिया आप नाराज हो जाते हो, ये तो गलत बात है। बिल्कुल सही बात, लेकिन सवाल में भी तो दम होना चाहिए। सवाल था कल्पना श्री का कि क्या सर एक्सरेज छोड़ दें तो चलेगा, एक्सरेज छोड़ के जाएं तो चलेगा? चलेगा भाई, टीचर पढ़ा रहा है, पंद्रह मिनट लगेंगे ये समझ में आ जाएगा, एक सवाल आ गया तो चार नंबर मिल जाएंगे, क्यों चलेगा? और अगर इतना ही लल्लू है कि छोड़ देना तो मैं ही छोड़ देता फिर। अगर आपको श्योर है कि इसका सवाल नहीं आएगा तो फिर क्या फायदा है? अगर हमें यह पता ही हो कि कौन कौन से पच्चीस सवाल आएंगे, सर अगर ये सर आप अच्छे टीचर नहीं है, हमने तमाम टीचर ऐसे चमत्कारी देखे हैं यूट्यूब में जो कहते हैं कि पच्चीस कौन से सवाल आएंगे उनको पता है। ऐसे चमत्कारी टीचर से आप नहीं पढ़ रहे हैं, मुझे तो सारा सिलेबस पढ़ाना पड़ता है। एक्सरेज एमिटेड व्हेन इलेक्ट्रॉन, तो आपको यह समझ में आ गया कि ये जो एक्सरेज कैरेक्टरिस्टिक वाला है ये टारगेट एटम पर डिपेंड करेगा, टारगेट एटम पे। तो इसको अब हम आगे समझ लेते हैं और लिख लेते हैं। ध्यान से देखो, खेल क्या है, इंटेंसिटी वर्सेस वेवलेंथ का जब ग्राफ बनाया, यहां पे इंटेंसिटी है, इंटेंसिटी को इंटेंसिटी को कभी-कभी स्पेक्ट्रल रेडियंसी भी कहते हैं और कभी-कभी इसको number of photon of a particular wavelength, number of photon of particular wavelength कहते हैं। अगर ये एक, दो, तीन, तीन में से कोई भी शब्द इसमें लिखा है तो आप यही वाला ग्राफ बनाएंगे। इसमें एक ग्राफ में लैम्डा वन बना है, एक लैम्डा टू बना है। लैम्डा वन लैम्डा टू कैरेक्टरिस्टिक वाले हैं, ये लैम्डा टू कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज हैं। ये क्यों एमिट हुआ? क्योंकि अंदर ट्रांजिशन हुआ है। और ये बाकी जो ग्राफ हैं ये कॉन्टिन्यूअस वाले हैं, कॉन्टिन्यूअस। आपको दो तीन बातें याद रखनी, क्या कि एक होता है के अल्फा ट्रांजिशन। के अल्फा ट्रांजिशन किसको कहते हैं? अगर के यानी कि एल शेल से के शेल में ट्रांजिशन होगा, यानी n is equal to two से n is equal to one में ट्रांजिशन होगा तो के अल्फा, तो H C by lambda K alpha is equal to E two minus E one. ऐसे ही ऐसे ही एक ट्रांजिशन का नाम है के बीटा। के बीटा का मतलब है एम शेल से के शेल, यानी n is equal to three से n is equal to one पे, यानी एडजेसेंट वाले से कूदा तो अल्फा, के में कूद रहा है तो के अल्फा, ऐसे ही आगे वाले से कूदा तो के बीटा, के में कूद रहा है तो के ट्रांजिशन है और के बीटा थ्री से वन। तो ये लाइमन सीरीज जैसा हो गया, ये के ट्रांजिशन लाइमन सीरीज जैसा हो गया कि वन में आ रहा है इलेक्ट्रॉन, वन में आएगा तो H C by lambda K beta का value E three minus E one लिख देंगे। इसी तरीके से अगर एल अल्फा ट्रांजिशन हो, एल अल्फा ट्रांजिशन, तो एल अल्फा में अल्फा मतलब एडजेसेंट, एम से एल में कूदेगा यानी कि थ्री से टू में जंप करेगा, तो H C by lambda L alpha का value E three minus E two. लेकिन आपको ये समझ में आ रहा होगा कि E two minus E three और E three minus E two add कर देंगे तो E three minus E one आ जाएगा, यानी one by lambda K beta is equal to one by lambda K alpha plus one by lambda L alpha. Sir ये तो बड़ा ही लॉजिक और बोर्स मॉडल टाइप का सवाल लग रहा है, ये रिजल्ट आपने निकाला, बिल्कुल सिंपल है। इसमें न्यूमेरिकल भी बड़ा सिंपल आते हैं और इसमें न्यूमेरिकल का कहानी भी।
न्यूमेरिकल भी बड़े इजी आते हैं और ज्यादातर थ्योरेटिकल क्वेश्चंस आते हैं, थ्योरेटिकल क्वेश्चंस आते हैं। तो ये वाला बाल्मर सीरीज हो गया, ये दोनों लाइमन हो गए, लेकिन आपको पता चल गया कि टू से वन का जो डिफरेंस है और थ्री से टू का जो डिफरेंस है, इन दोनों को ऐड कर दें तो थ्री से वन का डिफरेंस आ जाएगा। वन से टू, टू से थ्री का डिफरेंस ऐड कर दें तो थ्री से वन का डिफरेंस आ जाएगा। यानी के बीटा का रेसिप्रोकल अल्फा और के अल्फा और एल अल्फा के सम के बराबर है। फ्रीक्वेंसी में भी ऐसे ही बन जाएगा, frequency of K beta is equal to frequency of K alpha plus frequency of L alpha. ये भी आप कर सकते हैं। ये तो मतलब ऐसा कोई याद करने वाली चीज नहीं है, बड़ा ऑब्वियस है, आप किसी भी समय बना भी लेंगे, लेकिन मैंने लिख के दिखा दिया क्योंकि कभी ना कभी आपको कोई क्वेश्चन इस तरह का मिलेगा तो आपको थोड़ा नोटिस हो जाएगा कि हाँ ये तो ये तो बड़ा ऑब्वियस चीज है, करा हुआ है। और भी ट्रांजिशंस होते हैं जिसको अभी हम पढ़ेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट ट्रांजिशन के अल्फा वाला ही है, यानी हमको जो सवाल पूछा जाएगा न्यूमेरिकल वो के अल्फा ट्रांजिशन का ही पूछा जाएगा, वही इंपॉर्टेंट है। के अल्फा ट्रांजिशन उस ट्रांजिशन को कहते हैं जिसमें इलेक्ट्रॉन के शेल में, के शेल वन को बोलते हैं, K L M N, K shell L M N, N is equal to two, N is equal to one, N is equal to three. ये है के अल्फा, ये है के बीटा, ये है एल अल्फा। देखो ध्यान से, जो इलेक्ट्रॉन एटम के ऊपर टकराने भेजते हैं वो इलेक्ट्रॉन एटम से टकराता नहीं है, वो पास आता है, वो कभी भी मटेरियल के अंदर भी नहीं जाता। तो बाहर के इलेक्ट्रॉन बाहर रहते हैं, अंदर के इलेक्ट्रॉन अंदर रहते हैं। अंदर का इलेक्ट्रॉन है अंदर से ही ऑर्बिट छोड़ के इंटर एटॉमिक स्पेस में चला जाता है। तो अंदर के जो इलेक्ट्रॉन है अंदर रहते हैं, बाहर के इलेक्ट्रॉन बाहर रहते हैं। चलिए अब आगे करते हैं। लिखा हुआ है मोस्ले लॉ, लिख दो मोस्ली।
मोस्ले ने बोला measured the frequency of characteristic X-rays for a large number of elements, plotted the square root of frequency against atomic number. He discovered that the plot is very close to straight line, not, not passing through origin. कैसे करा? ऐसे समझ लीजिए कि मोजले ने बोला कि भाई ऐसा करो कि इलेक्ट्रॉन बीम तो भेज रहे हैं, ये फिक्स्ड एनर्जी की इलेक्ट्रॉन बीम है, और ये टारगेट, टारगेट मेटल प्लेट ले लिया, टारगेट प्लेट है, इसका एटॉमिक नंबर ए वन है, नहीं सॉरी एटॉमिक नंबर जेड, इसका एटॉमिक नंबर पहले जेड वन है, बाद में टारगेट प्लेट बदल देंगे जेड टू हो जाएगा, बाद में फिर दूसरा प्लेट बदल देंगे जेड थ्री हो जाएगा। मतलब मान लो एल्यूमिनियम, कॉपर, आयरन और इसी तरह के टंगस्टन, चार पांच मटेरियल का उसने अलग-अलग टारगेट प्लेट लिया और सभी पे इलेक्ट्रॉन भेजे। सबके इलेक्ट्रॉन से जो के अल्फा निकला उस के अल्फा ट्रांजिशन का एनर्जी उसने या फ्रीक्वेंसी निकाला और फिर फ्रीक्वेंसी के रूट का ग्राफ बनाया अलग-अलग एटॉमिक नंबर के साथ। तो उसने Z1 के लिए बनाया, Z2 के लिए बनाया, Z3 के लिए बनाया, Z4 के लिए बनाया, और उसने देखा कि अलग-अलग वैल्यूज के लिए जब बना के उसने ड्रॉ किया तो ये ग्राफ स्ट्रेट लाइन तो आया और स्ट्रेट लाइन आके कहीं इंटरसेक्ट हो गया, उसने इस पॉइंट को बी लिख दिया और इस ग्राफ, ग्राफ के स्लोप को tan थीटा को कुछ एक कांस्टेंट ए लिख दिया। तो उसने बोला अगर एक पर्टिकुलर ट्रांजिशन के लिए, for a particular transition, particular transition मतलब अगर या तो के अल्फा के लिए केवल कैलकुलेट करो तो अलग आंसर ग्राफ आता है, के बीटा के लिए करो तो अलग आता है, एल अल्फा के लिए करो तो अलग आता है। यानी कि सभी एटम से जब एल अल्फा वाले ट्रांजिशंस के एनर्जी का, सॉरी फ्रीक्वेंसी का रूट निकालेंगे तो ग्राफ अलग स्लोप का आता है और अलग जगह पर इंटरसेक्ट होता है। तो देखा उसने ये कि ये ऐसे स्ट्रेट लाइन है, यानी कि एम एक्स प्लस सी जैसा है, तो A bracket Z minus B, देखो जहां पे इंटरसेक्ट हो रहा है वहां पे एटॉमिक नंबर का वैल्यू बी है, तो Z minus B bracket A bracket Z minus, सारे के सारे एक साथ ही आते हैं फोटॉन्स, लेकिन जिसकी इंटेंसिटी ज्यादा होती है उसको हम बोल रहे हैं कैरेक्टरिस्टिक वाले, और जिनकी इंटेंसिटी नॉर्मल चल रही है वो सब कॉन्टिन्यूअस वाले। तो आप देखो ये जो हमने दो वेवलेंथ बनाए लैम्डा वन लैम्डा टू, अगर मैं उसमें पूछूं कि इन दोनों में से एक के अल्फा है और दूसरा के बीटा है, तो बताइए के अल्फा और के बीटा कौन से हैं? तो आप बोलेंगे के बीटा की एनर्जी ज्यादा होनी चाहिए क्योंकि ये थ्री से वन है, और के अल्फा की एनर्जी कम होनी चाहिए, ये टू से वन है। तो थ्री से वन की एनर्जी ज्यादा होगी तो वेवलेंथ कम होगा, तो लैम्डा के बीटा का value less than lambda K alpha होगा। ऐसे ही लैम्डा एल अल्फा का value greater than lambda K alpha होगा। जिसकी एनर्जी कम होगी वेवलेंथ ज्यादा होगा, इसकी एनर्जी ज्यादा वेवलेंथ कम हो गया। अगर मैं पूछूं इन दोनों में से कौन सा के अल्फा कौन सा बीटा है, तो आप ये के बीटा बोलेंगे और ये वाले को के अल्फा बोलेंगे। थोड़ा ध्यान दो, जिसकी एनर्जी ज्यादा वेवलेंथ कम। एक के अल्फा ट्रांजिशन है, एक के बीटा ट्रांजिशन है, तो एक पहला वाला जो हो गया के अल्फा हो गया, सॉरी के बीटा हो गया, और दूसरा वाला लैम्डा के अल्फा हो गया। तो इसी तरह से ग्राफ से पहचान में आ जाता है कि कौन सा ग्राफ का वेवलेंथ के अल्फा है, कौन सा के बीटा है। मतलब अगर दो तीन निकल रहे हैं तो मैं आइडिया लगा लूंगा कि किसका फ्रीक्वेंसी कम है, किसका ज्यादा है। आप कहेंगे सर सारे के सारे निकल रहे तो हमें पता कैसे चलेगा कि कौन सा वाला के अल्फा कौन सा वाला के बीटा है। जिसके फोटोन की एनर्जी ज्यादा है तो के अल्फा के बीटा में से वही वाला होगा। तो ऐसे सारे जितने भी पॉसिबल नंबर ऑफ फोटॉन्स है उसमें एनर्जी के हिसाब से जो सबसे बड़ा एनर्जी है वो के बीटा हो गया, जो उसके बाद है वो के अल्फा हो गया, जो उसके बाद है वो एल अल्फा हो गया। इस तरह के दो तीन अलग अलग तरह के फोटोन का डिफरेंस हम पता लगा सकते हैं। तो केवल के अल्फा वाला ट्रांजिशन के लिए सॉल्व किया तो ये आएगा। तो ये ए और बी का वैल्यू के अल्फा के लिए अलग आएगा। तो A and B are constants depending upon type of transition. जैसे for example root mu is equal to root three R C by four Z minus one होता है फॉर के अल्फा ट्रांजिशन। मैं एक बार और लिखता हूं, इस कहानी में ए का value root three R C by four है और बी का वैल्यू वन है। किसके लिए? For K alpha transition, for K alpha transition. केवल के अल्फा ट्रांजिशन के लिए जो आंसर है उसी को याद करना है, बाकी सबको भूल जाना है। यानी के बीटा और के गामा या एल अल्फा के लिए इस रिलेशन का आंसर कुछ और आएगा, ए का आंसर कुछ और आएगा, बी का आंसर कुछ और आएगा। ये तो काम करेगा लेकिन ए और बी के वैल्यूज बदल चुके होंगे। तो हमको केवल के अल्फा के लिए ये जो वैल्यूज होते हैं ये याद कर रहे हैं, के बीटा या एल अल्फा के लिए जो वैल्यूज होते हैं वो याद नहीं करने। बी का वैल्यू वन कैसे आया, इसके लिए स्क्रीनिंग इफेक्ट होता है, वो अभी मैं सिखा देता हूं। और root three R C by four भी कैसे आया वो भी मैं सिखा देता हूं, सीख लो, वैसे याद रखने। मैं यहां लिख रहा हूं, आप अगर बोर्स मॉडल को अप्लाई कर दें, बोर्स मॉडल को अप्लाई कर रहे हैं, पहले तो ये याद रखना बोर्स मॉडल अप्लाई कर रहे हैं। तो बोर्स मॉडल में हमने देखा था कि अगर n is equal to two से n is equal to one पे कोई इलेक्ट्रॉन जंप करेगा तो नॉर्मली बोर्स मॉडल में एक ही इलेक्ट्रॉन होता है और बोर्स मॉडल का एक इलेक्ट्रॉन ही ऊपर से नीचे ट्रांजिशन कर रहा होता है। आपने बोला कि Bohr's model hydrogen like atom पे ही काम करता है, वो इसीलिए बोलते हैं आर रिडबर्ग कांस्टेंट है, R is Rydberg constant, Bohr's model से आ रहा है, रुक जाओ। तो यहां पे जो ट्रांजिशन हो रहे हैं ये अगर टू से वन होंगे तो हाइड्रोजन लाइक एटम और नॉर्मल सब्सटेंस में एक डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है कि जो इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन करते हैं उन इलेक्ट्रॉन के अलावा कोई और इलेक्ट्रॉन नहीं होता। बोर्स मॉडल में सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम होता है। फिर से सुनो, जब हम हाइड्रोजन लाइक एटम की बात करते हैं बोर्स मॉडल में, तो वहां पे ऑर्बिट में केवल एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, वही इलेक्ट्रॉन ऊपर से नीचे जंप कर रहा होता है। तो जब नीचे आएगा तो न्यूक्लियस में Z प्रोटॉन्स या एटॉमिक नंबर Z के पार्टिकल्स दिखेंगे। लेकिन in in this case, ideal case नहीं है, इसमें टू से वन में कोई इलेक्ट्रॉन जंप कर रहा है, यानी कि वन में वैकेंसी है। लेकिन वन एस टू में वन एस टू में टू इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव कर दिया तभी वैकेंसी बनेगी, यानी कि एक इलेक्ट्रॉन अभी भी n is equal to one के ऑर्बिट में है। आप सोचो मैं क्या बोल रहा हूं, अगर एक न्यूक्लियस के चारों तरफ n is equal to one का ऑर्बिट है तो इसमें दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, इन दोनों इलेक्ट्रॉन्स का मिला के वन एस टू बना, और n is equal to two वाले स्टेट पे और इलेक्ट्रॉन्स होंगे, दो तीन छह भी हो सकते हैं, जो भी है। तो अगर तुमने बोला कि हम K वाला ट्रांजिशन करेंगे, यानी तुम्हारे टक्कर से एक इलेक्ट्रॉन हट गया, तो न्यूक्लियस के चारों तरफ अभी भी एक इलेक्ट्रॉन घूम रहा है और बाहर वाले इलेक्ट्रॉन जब ट्रांजिशन करेंगे तो उसके लिए Z का जो वैल्यू है उसमें Z तो पॉजिटिव चार्ज है, एक इलेक्ट्रॉन और घूम रहा है, तो effective charge at the centre, एक इलेक्ट्रॉन अभी भी remaining in the n is equal to one orbit है, तो effective charge enclosed is Z minus one into E. मैंने जो बोला इसका मतलब समझ गए होगे कि सर बोर्स मॉडल में क्या होता है कि एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, तो जो इलेक्ट्रॉन ऊपर गया वही फर्स्ट एक ही इलेक्ट्रॉन था, वही था, वो ऊपर चला गया है, तो न्यूक्लियस में जो सारा पॉजिटिव चार्ज है वो Z प्रोटॉन के बराबर है, Z प्रोटॉन। लेकिन इसमें एक ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन थे के, के ट्रांजिशन में, एक इलेक्ट्रॉन को हमने यहां भेज दिया, एक, एक इधर बाहर चला गया, तो ऑर्बिट में अभी भी एक इलेक्ट्रॉन बचा जो घूम रहा है। तो अगर मैं पूछूं कि n is equal to two वाले पार्टिकल्स के लिए नेट अट्रैक्शन फोर्स क्या है, तो आप बोलेंगे सेंटर पे अब टोटल चार्ज Z प्रोटॉन और एक इलेक्ट्रॉन का मतलब अगर ये गॉसियन सरफेस बनाऊं और पूछूं what is total charge enclose, तो आप Z minus one बोले।
तो z माइनस वन बोलेंगे, इसका मतलब है जहां जहां बोर्स मॉडल में z आता था वहां पे z माइनस वन हो जाएगा, इसको हम z इफेक्टिव कह देते हैं। तो अगर मैं इसी को लिखूं तो मेरे बोर्स मॉडल के हिसाब से for K alpha transition, for K alpha transition h into frequency nu is equal to 13.6, उसको आर एच सी लिख रहा हूं, R H C Z effective square one minus one by four, क्योंकि के अल्फा ट्रांजिशन कर रहे हैं तो n is equal to two से n is equal to one की बात होगी, तो one by n one square minus one by n two square कर दिया, one minus one by four three by four यहाँ पे आ गया, h से h कैंसिल कर दिया तो फ्रीक्वेंसी आ गया three by four R C, R Rydberg constant है, और z इफेक्टिव की जगह लिख दिया z minus one whole square. ये फ्रीक्वेंसी का फंक्शन आ गया होल स्क्वायर में। अगर फ्रीक्वेंसी पर रूट लगा देंगे तो root of frequency is root of three R C by four और ब्रैकेट z माइनस वन। तो आप जरा इसको मोजले लॉ से कंपेयर करो तो आपको ए का वैल्यू और बी का वैल्यू आते हुए नजर आएगा। इस ए और बी के वैल्यूज को जरा आपको याद कर लेना है। अब ये सवाल पढ़ लेते हैं बच्चों, अगर सवाल हो गया तो बहुत मजा आएगा। लिखा हुआ है lambda copper is the wavelength of K alpha, K alpha लिखा है देखो, K alpha X-ray, X-ray line of copper atomic number 29, lambda MO is wavelength of K alpha, देखो के अल्फा ही दिया रहेगा, of X-ray line of molybdenum 42, then ratio of lambda Cu upon lambda MO. यहां पे फ्रीक्वेंसी है, अगर एच सी बाय लैम्डा कर दे तो क्या ऐसा लिख सकते हैं one by lambda equal to three by four R. अब देखो सी भी कट गया, क्योंकि अगर मैं इसको एच सी बाय लैम्डा लिखूं बच्चों तो एच और सी, यहां पे एच सी बाय लैम्डा लिख देता तो एच और सी दोनों कट जाते थे, थ्री बाय फोर आर और जेड माइनस वन का होल स्क्वायर ये आ गया। अब लैम्डा सी यू लिखना है, थ्री बाय फोर आर तो दोनों का सेम है, तो यहां लिख दिया lambda C U upon lambda M O is equal to Z, C U वाला नीचे चला जाएगा और मॉलिब्डेनम वाला ऊपर, तो 42 माइनस वन का होल स्क्वायर और 29 माइनस वन का होल स्क्वायर। तो lambda C U upon lambda M O का वैल्यू ये 42 माइनस वन फोर्टी वन का होल स्क्वायर है और ये 28, आ, मतलब अगर थ्री बाई टू लिख सकते हैं अप्रोक्सीमेटली, थ्री बाई टू करें तो उसका स्क्वायर हो जाएगा नाइन बाई फोर, तो अप्रोक्सीमेटली मतलब स्लाइटली लेस देन नाइन by four हो जाएगा, स्लाइटली लेस देन नाइन by four. तो मैं नाइन बाई फोर के हिसाब, क्योंकि सारे वैल्यूज दूर दूर है, तो नाइन बाई फोर के हिसाब से कर दे तो two point two five slightly less than है तो टू पॉइंट वन फोर है ना, लेस देन यहाँ लिखा हुआ which the following statement is wrong in context to X-rays generated from X-rays tube. Wavelength of characteristic X-rays decreases when atomic number of target increases. ये सही लग रहा है क्योंकि देखो दो चीजें मैं लिखा दे रहा हूं, आप भी लिख लीजिए कि जो वी नॉट है वो कॉन्टिन्यूअस एक्सरेज के लिए काम करेगा, continuous and cut off wavelength, और जो जेड है वो डिसाइड करेगा लैम्डा के अल्फा लैम्डा एल अल्फा को। यानी कि अगर जेड का वैल्यू बढ़ाओगे तो एटॉमिक नंबर बढ़ने से दो ऑर्बिट के बीच का एनर्जी गैप बढ़ता है, बढ़ता है तो लैम्डा घटता है, लैम्डा के अल्फा लैम्डा एल अल्फा सब डिक्रीज करने लगेंगे जेड बढ़ाने से। लेकिन वी नॉट अगर बढ़ाओगे तो लैम्डा कट ऑफ डिक्रीज करेगा, अगर जेड बदलोगे तो लैम्डा के अल्फा और एल अल्फा बदलेगा, और वी नॉट बढ़ाओगे तो लैम्डा कट ऑफ बदलेगा। चलिए, cut off wavelength of continuous X-rays depend upon atomic number, ये गलत हो गया, ये सही हो गया। फिर लिखा है intensity of characteristic X-rays depend upon electrical power given to X-rays tube, ये भी सही हो गया। इलेक्ट्रिकल पावर का मतलब है ज्यादा ज्यादा फिलामेंट करंट बनेगा, ज्यादा फिलामेंट ज्यादा इलेक्ट्रॉन निकल सकते हैं, या फिर इधर ऐसे बोलो ज्यादा टक्कर मारेंगे तो ज्यादा एनर्जी के फोटोन निकलेंगे, तो इलेक्ट्रिकल पावर इंक्रीज करेगा। इंटेंसिटी ऑफ एक्सरेज भी increase. Cut off wavelength of the continuous X-rays depend on energy of electron in the X-rays tube, ये भी सही लग रहा है क्योंकि एनर्जी इसी से बनी है, एनर्जी मतलब E V naught. Electron with de Broglie wavelength lambda fall on target in X-ray tube. Electron with de Broglie wavelength lambda fall on X-ray tube. The cutoff wavelength of the emitted X-rays, तो जिस का डी ब्रोगली वेवलेंथ लैम्डा होता है उस इलेक्ट्रॉन का energy of electron will be h square by two m lambda d square. ये याद हुआ आपको क्या? और जब हम लोग कट ऑफ वेवलेंथ निकालते हैं, कट ऑफ वेवलेंथ, तो हम लिखते हैं lambda cut off equal to H C by lambda, H C by energy of photon, energy of electron, H C by EV लिखते थे।
Wavelength emitted by atom of atomic number Z equal to 11 is lambda. अभी अभी लिखा था lambda is proportional to 1 by Z minus 1 का होल स्क्वायर। तो lambda 1 upon lambda 2 is Z two minus 1 का whole square upon Z one minus 1 का होल स्क्वायर। एक लिखा है लैम्डा, दूसरा लिखा है 4 lambda equal to Z two minus 1 का whole square upon 11 minus 1 का होल स्क्वायर। इसको कैंसिल करके रूट लगा दिया तो 1 by two into ten equal to Z two minus 1। Cancel किया तो जेड टू का वैल्यू फाइव प्लस वन सिक्स। चलिए, ये हमने अभी अभी फॉर्मूला बनाया था, उसमें दो फॉर्मूले बन रहे हैं। एक तो मोजले लॉ बोलता है कि फ्रीक्वेंसी का root is three R C by four Z minus one, और दूसरा one by lambda, same one by lambda का root is root three R by four और जेड माइनस। तो ऐसे में देखेंगे तो lambda inversely proportional to Z minus one whole square हो जाएगा और frequency is directly proportional to Z minus one whole square हो जाएगा, रूट हटाए तो। तो दोनों रिजल्ट को जरा दिमाग में रखिएगा, दोनों में से कुछ भी आ सकता है। लिखा है potential difference applied to an X-ray tube is 5 kilo volt and current through it is 3.2 milli ampere, then the number of electrons striking the target per second. ये करंट से ही पता चल जाएगा। 3.2 मिली एम्पियर अगर किसी के पास करंट हो और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स टकराते हो तो एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज से एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज इतना number of electrons per second टकरा रहे वो एन है, तो चार्ज पर सेकेंड ही करंट होता है। इससे एन का वैल्यू डायरेक्टली सॉल्व कर सकते हो। यहां 1.6 लिखा, यहां 3.2, 2 वाला ही फैक्टर आएगा, आंसर आ गया।
वोल्टेज क्यों दिया है? ऐसे ही टाइम पास करने के लिए दिया है, वोल्टेज की चिंता मत करो। लैम्डा वाले में सी नहीं लिखेंगे भाई, H C by lambda, C cut गया, एच और सी सब कट गए, H C by lambda, C by lambda होता frequency, C by lambda, C cut गया ना। बोल रहे सर सी तो लिखा नहीं सेकंड वाले में, सेकंड वाले में सी नहीं, फ्रीक्वेंसी स्पीड अपॉन लैम्डा करा तो सी कट गया भाई, थोड़ा ध्यान दो। लिखा हुआ intensity of X-rays in Coolidge tube from a Coolidge tube is plotted against lambda as shown in the figure. Minimum wavelength found is lambda c, तो कट ऑफ वेवलेंथ कहते हैं, और कैरेक्टरिस्टिक के अल्फा इज लैम्डा के, ये के अल्फा वाला लैम्डा के है और ये लैम्डा सी है। बोल रहा है as accelerating voltage V naught अगर इंक्रीज करोगे तो कट ऑफ वेवलेंथ डिक्रीज होगा, लैम्डा, लैम्डा के अल्फा पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लैम्डा के अल्फा केवल टारगेट पे डिपेंड करता है, तो के अल्फा सेम है, लैम्डा सी डिक्रीज करेगा, के अल्फा सेम रहेगा। तो अगर ये डिक्रीज कर जाए और ये सेम रहे, मतलब ये ग्राफ लेफ्ट में खिसकेगा, तो लैम्डा सी वाला जो पॉइंट है शिफ्ट्स टुवर्ड्स लेफ्ट, तो आप कहेंगे लैम्डा के अल्फा माइनस लैम्डा सी का वैल्यू इंक्रीज करेगा, क्योंकि के अल्फा तो सेम है और लैम्डा सी डिक्रीज कर रहा है, तो डिफरेंस इंक्रीज, ये जो गैप है इंक्रीज करेगा। अगर मैं सवाल को बदल दूँ और मैं पूछूँ if atomic number is increased, atomic number of target is increased, तो क्या होगा? तो आप कहेंगे लैम्डा के अल्फा डिक्रीज करेगा और लैम्डा सी सेम रहेगा। ऐसे केस में लैम्डा के अल्फा माइनस लैम्डा सी का जो डिफरेंस है वो डिक्रीज करना चाहिए। थोड़ा सोचो क्या लिखा, के अल्फा कम हो रहा है, लैम्डा सी सेम है, ये सेम है, ये कम हो रहा है, तो ए माइनस बी में अगर ए डिक्रीज करेंगे तो ये ए माइनस बी डिक्रीज करेगा भाई।
Electrons of energy 80 kilo electron volt are incident on tungsten target of X-rays tube. K shell electron of tungsten have 72.5 kilo electron volt energy. X-rays emitted by tube contains only a continuous X-ray spectrum with a minimum wavelength of 0.155 angstrom, a continuous spectrum of all wavelengths, a characteristic X-rays of spectrum of tungsten, and a continuous X-ray spectrum with minimum wavelength 0.55 and a characteristic X-ray spectrum of tungsten. ये डी वाला सही है, देखो एक बार चेक करते हैं। यहां पे electrons of energy 80 kilo electron volt है, टंगस्टन पे टकराया, और इसके के शेल के इलेक्ट्रॉन मतलब के अल्फा वाले इलेक्ट्रॉन का या के शेल वाले इलेक्ट्रॉन का जो बाइंडिंग एनर्जी है 72.5 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। तो अगर मान लीजिए के शेल का कोई इलेक्ट्रॉन होगा, उसको 72.5 kilo electron volt binding energy है, और इधर से 80 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट का अगर इलेक्ट्रॉन आके टकराएगा तो ये इलेक्ट्रॉन से ये हटा सकते हैं कि नहीं हटा सकते हैं? आप कहेंगे 80 वाला आ रहा है और यहां पे इसको निकालने के लिए 72 चाहिए, तो क्या 80 में से 72 मिलके ये बाहर निकल सकता है? आप बोलेंगे बिल्कुल निकल सकता है। अगर ये निकल सकता है तो के अल्फा ट्रांजिशन जरूर होगा, क्योंकि अगर के शेल वाला इलेक्ट्रॉन निकल गया तो ऊपर से कोई ना कोई ट्रांजिशन जरूर होगा, यानी कि कैरेक्टरिस्टिक तो मिलेगा ही मिलेगा। और जब इलेक्ट्रॉन टकराते हैं तो कॉन्टिन्यूअस भी मिलते हैं, तो कॉन्टिन्यूअस वाले एनर्जी कैसे निकालते हैं? वो लैम्डा सी यानी lambda cut off equal to 1240 upon 80,000 ऐसा कर देंगे। तो आप देखो ये 1.5 के आसपास हो गया, 0.155 एंगस्ट्रॉम ऐसा बन जाएगा। मैंने जो बताने की कोशिश करी थोड़ा समझने की कोशिश करो भाई। यहां पे जो एनर्जी दिया है इलेक्ट्रॉन्स का वो 80 के आ रहे हैं, और के शेल के इलेक्ट्रॉन को हटाने के लिए 72.5 चाहिए, तो के शेल का इलेक्ट्रॉन हट पाएगा कि नहीं? हटेगा। अगर हटेगा तो कोई ना कोई कैरेक्टरिस्टिक ट्रांजिशन भी होगा, तो कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज तो मिलेंगे ही। और साथ ही साथ ये जो 80 से आ रहा है इसका कट ऑफ वेवलेंथ भी कुछ होगा, तो कॉन्टिन्यूअस भी मिलेंगे, तो कॉन्टिन्यूअस वेवलेंथ इससे मैच भी कर रहा है, ये मैच कर गया और कैरेक्टरिस्टिक भी मिल रहा है, तो दोनों मिल रहे हैं, तो ऑप्शन डी सही हो गया।
एक्सरेज में इलेक्ट्रिकल एनर्जी बढ़ने से कैरेक्टरिस्टिक वेवलेंथ वाली एक्सरेज कैसे बढ़ती है? नहीं बढ़ती है। कैरेक्टरिस्टिक एक्सरेज में इलेक्ट्रिकल एनर्जी बढ़ाने से कुछ नहीं होता, इंटेंसिटी ऑफ एक्सरेज बढ़ती है। अगर हम कैरेक्ट अप, अपना एक्सरेज ट्यूब में इलेक्ट्रिकल पावर बढ़ा दें तो क्या इंटेंसिटी बढ़ती है भाई। इलेक्ट्रिकल पावर बढ़ाने से ज्यादा इलेक्ट्रॉन टकराएंगे, ज्यादा एनर्जी से टकराएंगे, तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन टकराएं या ज्यादा एनर्जी से टकराएं, जो नंबर ऑफ फोटॉन्स कॉन्टिन्यूअस वाले निकलते हैं उनके नंबर बढ़ जाते हैं, तो ज्यादा फोटॉन्स निकलेंगे तो इंटेंसिटी बढ़ जाएगी। ये जो के अल्फा ट्रांजिशन दे दिया, यही E two minus E one हो गया। इसी को हमने H C by lambda K alpha लिख दिया, लेकिन एच सी का वैल्यू वन टू फोर जीरो होता है, डिवाइडेड बाय जीरो टू वन कर दिया, इलेक्ट्रॉन वोल्ट नैनोमीटर हो गया, ये कैंसिल कर दिया, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आंसर आ सकता है, तो यही आ जाएगा फिफ्टी। देखिए दिख भी रहा है, सिक्सटी के आसपास आंसर बनना चाहिए। The X-ray beam coming from X-ray tube will be monochromatic, बिल्कुल गलत, बहुत सारे वेवलेंथ निकलते हैं, मोनोक्रोमैटिक नहीं होता। Having all wavelength smaller than certain maximum wavelength, बिल्कुल गलत, मिनिमम से बड़ा होता है। Having all wavelength larger than certain minimum wavelength सही। Having all wavelength lying between minimum maximum, maximum नहीं होता, मिनिमम होता है बस, मिनिमम। ये वाला करो। कैरेक्टरिस्टिक एक्सरे फ्रीक्वेंसी दिया है, are produced when transition L to K shell takes place in a certain target material. Use Moseley's laws to determine atomic number target material given Rydberg constant 1.1 into 10 to the power 7. Rydberg constant दिया, इसका मतलब 3RC by 4 use करने को बोला। Root of frequency is root of 3RC by 4 into Z minus 1 का होल स्क्वायर कर दे तो Z minus 1 का whole square equal to RC.
Frequency into four upon three. तो फ्रीक्वेंसी का वैल्यू दिया है फोर पॉइंट टू टेन का पावर एटीन, फोर अपॉन थ्री, आर का वैल्यू वन पॉइंट वन इंटू टेन का पावर सेवन, यानी थ्री इंटू टेन का पावर एट। ये तो हुआ आठ सात पंद्रह, एट बाई नाइन, टेन का one sixty eight, one zero upon nine का रूट लेंगे। वन सिक्सटी एट का रूट ऑलमोस्ट थर्टीन हो जाएगा, one thirty by three Z minus, ये आ गया। नंबर से फर्क पड़ता है, सौ नंबर का डिफरेंस है। ये अप्रॉक्सीमेटली कैसे करें। अच्छा वन पॉइंट वन भी है, नाइन पॉइंट नाइन है, ऐसे अप्रॉक्सीमेटली कर लेते हैं।
तो अप्रॉक्सीमेटली मतलब ऑलमोस्ट एग्जैक्टली 41 ही आ जाएगा, लेकिन हमने चलो अप्रॉक्सीमेटली भी मारा, जेड का वैल्यू 40।